Hi everyone, welcome to my channel fashion with Roshni. तो आज का जो मेकअप है वो है नवरात्रि का डे वन। तो मैंने ग्रे कलर के साथ आज मेकअप किया है। आज का कलर ग्रे है तो आज मैंने वही क्रिएट किया है ग्रे कलर की साड़ी के साथ। I hope आपको पसंद आएगा। वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना और मेक श्योर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो without any further do let's get started. So friends, सबसे पहले मैं ये कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ। ये है एन वाई बे का कलर कलर करेक्टर। मुझे पिंपल्स हो गए थे तो उसके ही मार्क्स रह गए, डार्क स्पॉट, तो कलर करेक्टर से वो हाइड हो जाते हैं। तो आपको अगर ज़्यादा ही डार्क स्पॉट होंगे तो आप कलर करेक्टर यूज़ कर सकते हो। तो मैं अपनी ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इजीली ब्लेंड भी हो जाता है ये। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ये है एन वाई बे का, भी यूज़ कर सकते हो, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ आज। फाउंडेशन नहीं यूज़ कर रही हूँ, यही यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा डार्क शेड आया शेड आया है ये, मेरे स्किन टोन के हिसाब से तो नहीं आया है, लेकिन मैंने फर्स्ट टाइम इसके साथ लुक क्रिएट कर रही हूँ। यूज़ करके देखना तो मुझे कैसा है। तो इसको भी मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से डैप डैप करके ब्लेंड कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये है स्टेट वर्की का लूज़ पाउडर जो बनाना शेड में है, अच्छा वाला है। आप अपना मेकअप जो है वो कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर से सेट कर सकते हो। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अभी अपने आईब्रो को फिल करूँगी। तो मैं ये जैकलिन हिल के आई शेडो पैलेट है उसमें से ब्लैक कलर पिक कर रही हूँ और फिर अपने आईब्रो को फिल कर लूँगी। आईब्रो को फिल करने के बाद लुक अलग ही आता है, आप ट्राई करके देखना। क्योंकि नेक्स्ट मैं अपने आईब्रो को शेप दे रही हूँ। ऐसे करने से ना आपके आईब्रो का शेप एकदम अच्छे से आ जाता है। तो मैं फाउंडेशन लेके उसको थोड़ा सा शेप दे रही हूँ। फिर मैं बाद में ये सेटिंग स्प्रे है, ये है वेट एंड वाइल्ड का सेटिंग स्प्रे, अच्छा वाला है। और उसके बाद मैं अपने सेटिंग स्प्रे को डैप डैप करके थोड़ा सा सेट कर लूँगी। फिर बाद में मैं यहाँ पे आई शेडो, ब्लैक कलर का आई शेडो लेके मैं अपने क्रीज लाइन को बिल्ड कर लूँगी, आइज़ के क्रीज लाइन को इनर कॉर्नर से लेके आपको बिल्ड करते हुए जाना है। आप देख सकते हो मैं कैसे कर रही हूँ। और टेप इसलिए लगाई है क्योंकि वो अच्छे से शेप में आ जाता है, इसलिए मैंने टेप लगाई, नहीं तो बाहर निकल जाता है वो आई शेडो। फिर उसके बाद मैं एक ग्लिटर फॉर्म वाला ग्रे कलर का आई शेडो पिक करके मैं अपने लीड पे लगा लूँगी, इसके लीड पे ही लगाऊंगी मैं। तो ग्रे कलर का शिमरी फॉर्म वाला ये आई शेडो है।
फिर नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ, ये है हुडा ब्यूटी का आईलाइनर। काफ़ी अच्छा वाला आईलाइनर है और इजीली लग भी जाता है। अगर आप बिगनर हो तो आप इसके साथ जा सकते हो। फिर बाद में मैं अभी यहाँ पे आ, काजल लगा रही हूँ, ये है लैक्मे का काजल। काफ़ी अच्छा वाला काजल है, लॉन्ग लास्टिंग है, स्मच प्रूफ है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्लश यूज़ कर रही हूँ, यह है शुगर का ब्लश। ये पूरी पैलेट आई थी तीन के इसमें, ब्लश, हाइलाइटर और कॉन्टूर। तो मैं ब्लश कर रही हूँ। उसके बाद मैं अपने फेस को कॉन्टूर करूँगी। कॉन्टूरिंग करने से आपका फेस जो है अच्छे से शेप में दिखता है, क्योंकि मेकअप करने के बाद ना चेहरे से फूला फूला सा दिखता है थोड़ा सा, तो कॉन्टूर ज़रूर किया कीजिए। हल्का हल्का सा थोड़ा सा कॉन्टूरिंग करने से भी आपका फेस अच्छा शेप में आ जाएगा। फिर बाद में मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, ये शुगर का ही हाइलाइटर है और काफ़ी अच्छा वाला हाइलाइटर है, एकदम लाइट वेट है और ऐसा लगता भी नहीं है ज़्यादा कुछ लगाया है, एकदम नेचुरल लुक देता है। आप देख सकते हो कितना हाईलाइट कर रहे हैं मेरी नोज़। फिर नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मस्कारा। ये बेला विस्टा का मस्कारा है, हाई डेफिनेशन वाला। इतने अच्छे से लैशेज जो है वो कल हो जाते हैं और ऐसे दिखते हैं हाई डेफिनेशन। फिर बाद में मैं ये बेला विस्टा की लिपस्टिक है, इसका शेड याद नहीं है मुझे, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी इसकी लिंक, तो आप जाकर ज़रूर देखना। फिर मैंने साइड बन बना लिया है, सिंपल सी हेयर स्टाइल है। और सो कुछ ऐसा है फाइनल लुक। आई होप मेरा ये मेकअप लुक आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मैं अभी पूरी सीरीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नाइन डेज़। तो आज का फर्स्ट डे था, फर्स्ट डे यानी ग्रे कलर। तो यही है आज का मेकअप लुक। और मेरे अगर आपको मेरा मेकअप लुक अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। सो फ्रेंड, यही थी आज की वीडियो। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।